जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फौजी मैथ अकेडमी में। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली आप सभी के लिए, बहुत सारे बच्चे SSC GD में जो गलतियां करते थे बड़ी बड़ी, जिसका उनको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है, तो उनके लिए मैं कुछ चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूं। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, तीन चार पाँच मिनट का वीडियो है, देख लीजिए, ताकि ये गलतियां आप कहीं आप तो नहीं कर रहे हो। अगर आपने ऐसी गलती कर दी तो फिर आप इसका काफ़ी बड़ा खामियाजा उठाना पड़ेगा। आप सभी को पता है SSC GD की जो नोटिफिकेशन की जो अनुमानित डेट अभी प्रेजेंट टाइम में न्यूज़ में भी आई थी, SSC GD की जो ट्विटर हैंडल है उसके ऊपर भी जो लिखी गई थी, उस डेट के अनुसार SSC GD की जो वैकेंसी है वो कब आ रही है, दस जून या पंद्रह जून, पंद्रह जून के बीच में SSC GD की नोटिफिकेशन आने वाली है। तो दोस्तों इसके साथ ही एक चीज़ हो जाती है, पिछली वैकेंसी में आप सबने देखा होगा बहुत सारे लोग एक गलतियां कर बैठे थे जिसकी वजह से उनको काफ़ी बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा। और हुआ क्या था कि अंत में उनके साथ ऐसा हुआ था, उनको कर दिया गया था रिजेक्ट, ठीक है। रिजेक्शन लेटर आए थे, कब आए थे? मेरिट से पहले। कब आए थे? मेरिट से पहले, ठीक है। तो मेरिट से पहले रिजेक्शन लेटर आए, इसका मतलब आप सोच लीजिए कि अंत में जाके आज आप गलती करोगे इसका नुकसान आपको होगा जब फाइनल मेरिट आएगी उस दिन, ना कि आज। कब होगा इसका नुकसान? जिस दिन आपकी फाइनल मेरिट आएगी उस दिन इसका नुकसान आपको उठाना पड़ेगा, आज नहीं। आज इसका आपको नुकसान नहीं होगा, इसका नुकसान आपका होगा जिस दिन आपकी फाइनल मेरिट आएगी। इसलिए बात ध्यान रखिए, सबसे मुख्य मुख्य मैं आपको बातें बता रहा हूँ, चार से पाँच दस बात है, इनको विशेष करके आप ध्यान रखें, इन बातों को हंड्रेड परसेंट फॉलो करें। तो दोस्तों सबसे पहली बात, बहुत सारे बच्चों की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है टेंथ क्लास की मार्कशीट, उसमें और जो उनका डोमिसाइल बना हुआ है, सर्टिफिकेट जो बना हुआ है डोमिसाइल। तीसरा बताता हूं इनमें क्या प्रॉब्लम है, कास्ट सर्टिफिकेट बना हुआ है, कास्ट जो कास्ट सर्टिफिकेट बना हुआ है, इनमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है क्या कि टेंथ क्लास की जो मार्कशीट है इसमें माता पिता का नाम, माता पिता का नाम अलग है, जो डोमिसाइल है इसमें अलग है, और जो कास्ट सर्टिफिकेट है इसमें अलग है। आपको पता है SSC GD के लिए मुख्य रूप से जो डॉक्यूमेंट है आपके वो एक तो है आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट, दूसरा आपका डोमिसाइल, तीसरा आपका कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है। जो भी ओबीसी एससी एसटी वाले बच्चे हैं उनके लिए ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। अब हुआ क्या कि आपके माता पिता का नाम आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट में अलग है, कई बच्चों के ट्वेल्थ क्लास में भी अलग है, लेकिन ट्वेल्थ क्लास का कोई लेना देना है नहीं।
अब उनके बहुत सारे मैसेज आते हैं, सर हम क्या करें? तो दोस्तों ध्यान रखिए, आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट में, ध्यान से सुनना, आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट में जो आपके माता पिता का नाम है वही नाम आपके मूल निवास में होना चाहिए और वही नाम आपके कास्ट सर्टिफिकेट में होना चाहिए, ठीक है। दोनों में आप माता पिता का नाम सिर्फ आपके मूल निवास और आपके कास्ट सर्टिफिकेट में सेम होना चाहिए, भले उनके आधार कार्ड में कुछ भी हो, भले उनके आधार कार्ड में कितना भी गलत हो, पूरा नाम ही चेंज क्यों ना हो, क्योंकि ज्वाइनिंग के समय या SSC GD के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में आपके और आपके माता पिता के, यानी कहने का मतलब आपके माता पिता का कोई भी डॉक्यूमेंट्स वहां पर आपसे नहीं मांगा जाएगा, ठीक है। तो उनके डॉक्यूमेंट्स में क्या है ये फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हो गए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट, इनमें जो नाम है वो बिल्कुल सही होना चाहिए अकॉर्डिंग टू टेंथ क्लास की मार्कशीट। अगर आपका नहीं है करा लीजिए। अब इसके बाद में एक और आता आपका आधार कार्ड। क्या आता है? आधार कार्ड। आधार कार्ड में बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम आती है कि सर हमारा आधार कार्ड में मतलब नाम सही नहीं है। तो आधार कार्ड में तो आप सही करा सकते हैं, थंब लगाया और चेंज का ऑप्शन मिल जाता, आप चेंज करा लीजिए, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, तो आधार कार्ड में चेंज करा लीजिए। अब इसके अलावा जो ध्यान रखने वाली बात है वो है कि बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं जो एरिया वाइज जब मेरिट बनती है उसमें ये जो गलतियां करते हैं, जैसे आपको मैं पहले ही बता चुका हूं, नक्सल एरिया, बॉर्डर एरिया, ये अभी इसकी वजह से, और जनरल एरिया, इनकी वजह से अभी प्रेजेंट टाइम में SSC GD की में कम से कम हजारों बच्चों के फॉर्म रिजेक्ट हो गए थे। क्यों? क्योंकि क्या होता है, जो जनरल डिस्ट्रिक्ट होता है या जो जनरल एरिया होता है या जनरल डिस्ट्रिक्ट होता है, उसमें जनरल कैटेगरी तरह किसी भी प्रकार का आरक्षण नहीं होता, मतलब जीरो परसेंट होता है। लेकिन बॉर्डर एरिया और नक्सल एरिया, इनकी दोनों की मेरिट SSC GD में अलग बनती है, यानी इनमें आरक्षण मिलता है मेरिट में। क्या मिलता है लाडलो? आरक्षण मिलता है। तो आरक्षण के अनुसार इनकी मेरिट बनती है। इसीलिए ध्यान रखना इस बात का कि आपका जो डिस्ट्रिक्ट आता है, अब बहुत सारे बच्चे मेरे से बोलेंगे कि सर हमारा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो जिसको डाउट है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं उनके लिए पूरी की पूरी एक लिस्ट तैयार करके एक दिन कम्युनिटी पोस्ट पे डाल दूंगा, ठीक है। तुरंत रिप्लाई की आप आशा ना करें, आप अपना बस डिस्ट्रिक्ट नाम लिख दीजिए, स्टेट लिख दीजिए, मैं अपने आप सर्च करके आपको बता दूंगा कि आपका डिस्ट्रिक्ट कौन से मैं उसकी एक कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा। नहीं तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अगर नहीं जुड़े तो जुड़ जाइए दोस्तों। अगर आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो अभी तक आपने commando academy application डाउनलोड नहीं की है तो कर लीजिए जल्दी से जाके, क्योंकि SSC GD की वहां पर तैयारी मात्र मैं सिक्स हंड्रेड में करवा रहा हूँ, ठीक है। और commando academy जो अपना यूट्यूब चैनल है उस पर हर रोज क्लासें लगती है, मैथ, रीजनिंग और सब्जेक्ट की, जीके की भी, करंट अफेयर्स की भी, सभी की सब्जेक्ट की क्लासें शुरू हो गई हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये बिल्कुल सही होनी चाहिए। अब इसके अलावा आपके माता पिता के नाम में कोई प्रॉब्लम है या आपके नाम में कोई प्रॉब्लम है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये मुख्य पूर्णतः ये जो चीज़ें हैं ये बिल्कुल सही होनी चाहिए ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं हो। अब टेंथ क्लास की मार्कशीट में क्या सही होना चाहिए, देखो टेंथ क्लास की जो मार्कशीट है उसमें आपके एक तो रोल नंबर, रोल नंबर में अगर आपने फॉर्म भरते समय गलती की तो फिर आपका डायरेक्ट रिजेक्ट हो जाएगा। एक डेट ऑफ बर्थ डीओबी, ठीक है, ये दो चीज़ बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। Roll number, date of birth और आपके नाम का मीनिंग, आपका नाम फॉर्म भरते समय इन चीज़ों का विशेष फोकस कर लेना, ये बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए। करेक्शन का मौका फिर बाद में मिले ना मिले वो काम में नहीं आएगा, कईयों के वो अप्लाई हो गया, कईयों के नहीं हुआ, ठीक है लाडलो। तो ये विशेष रूप से इन बातों का ध्यान रखें। अगर आप ऐसे जीडी की तैयारी कर रहे हो, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन से पहले ही आप ध्यान दे लें इनका, नहीं तो फिर बहुत देर हो जाएगी। हैं, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत लाड लो, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।